नमश्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागते हैं आप सभी कामारी आज की इस वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग शुरू करने वाले हैं mathematics से एक बहुत ही important topic जिसका नाम है partial fraction ठीक है दोस्तों अब partial fractions होते क्या हैं पहले हम लोग यह जानेंगे तो partial fraction को समझने के लिए हम लोग for example पहले दो fractions को ले लेते हैं और इनको add करते हैं ठीक है मालीजे मेरे पास एक fraction है 2 upon x minus 2 plus 3 upon x plus 1 इन दोनों fractions को जब हम add करते हैं तो हमें result मिलता है 5x minus 4 upon x square minus x minus 2 अब समझ लेते हैं कि result हमें किस तरह से मिला होगा सबसे पहले हमने दोनों fractions को add किया है इन दोनों fractions का that is इन दोनों fractions के जो denominator हैं calcium ले लिया ठीक है नौ इसको हम multiply करेंगे x plus 1 को 2 में and 3 का multiply हम करेंगे x minus 2 में और आगे इनको solve करेंगे solve करने पर finally हम एक result वह जाएगा 5x minus 4 upon x minus 2 dot x plus 1 in the bracket अब हमें समझ लाएं कि हमें यह जों कर रहा है इसको और partial fraction दोनों में क्या relation है यह हम क्यों कर रहा है लेकि माहिए मैं आपसे कहता हूँ कि आप 5x minus 4 upon x minus 2 dot x plus 1 इस जो result है इसको break कीजे वापस से और वही तो original fractions में इसको break कीजे जिन fractions को add करने पर मुझे result मिला है यानि मैं बात कर रहा हूँ 2 upon x minus 2 plus 3 upon x plus 1 मुझे दोनों fractions चाहिए अपने result से तो यह जो reverse process होगा इन दोनों fractions को find out करने का from the result इस process को इस reverse process को हम लोग partial fraction कहते हैं ठीक है तो इतना हमें clear होना चाहिए पहले partial fraction क्या है और कैसे हम partial fraction निकालते हैं वो हम आगे दिखेंगे भी तो यह जो reverse process है result से वापस उनी fractions को find out करने का जिनसे add करने पे हमें यह result मिला था partial fraction कहलाता है चलिए ठीक है तो इसकी definition हो जाएगी the reverse process of obtaining the original fractions from the result is called partial fraction अब हम यह process कैसे कैसे हम इस result से इन दोनों fractions को find out करेंगे वो देखता है तो हमारा जो result था वो था 5x-4 upon x-2 x plus 1 in the bracket तो मैं इसको break कर लेता हूँ suppose a upon x-2 plus b upon x plus 1 ठीक है अब इसको मैं further solve करता हूँ तो यह हो जाएगा l शम लेने पर x-2 dot x plus 1 और इसको मैं अदर multiply करूँगा a के साथ cross multiply x plus 1 की and b के साथ cross multiply x-2 की इसके बाद मैं cross इसको अंदर multiply करूँगा एको तो यह हो जाएगा a x plus a and यह हो जाएगा b x minus 2 b upon x-2 x plus 1 और यह result किसके बरावर होगा x 5x-4 upon x-2 and x plus 1 तो आप धेयान से देखेंगे यह cancel out कर देगा इसको और finally जो मेरे पास result रहेगा rhs वहने की right hand segment में वो रहेगा a plus b x अगर मैं x के terms को एक साथ लिख रहा हूँ ठीक है plus a minus 2b यह मेरे constant terms है ठीक है अभी मैं क्या करने वाला हूँ दोनों तरफ के जो coefficients है उनको मैं compare करने वाला हूँ ठीक है तो comparing coefficients of both sides we have क्या मिलेगा हमें दोस्तों हम इधर देखेंगे कि a plus b यह हमारे पास में है इधर x कोफिशेंट है इधर x कोफिशेंट है 5 तो माल ले रहे हैं कि equation 1 है इधर हम देख रहे हैं कि constant term है हमारे पास a minus 2b और इधर हमारा constant term है minus 4 इसे हमाल ले रहे है equation 2 मैं क्या करने वाला हूँ इन दोन equations को minus कर दे रहा हूँ equation 1 से equation 2 को equation 1 minus equation 2 मैं कर दे रहा हूँ तो minus plus plus तो A मेरा cancel हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा मेरे पास, 3B equal to 9, and 3 से 9 to cancel out करेंगे तो 3 3 जा 9, तो B की value मुझे क्या मिलनी, 9, अब मैं क्या करने वादा हूँ, B की value को मैं equation 1 में place करूँगा वपस से, तो क्या हो जाएगा मेरे पास, A plus B equal to 5 था, अब मैं यहाँ पर अगर B की value यहाँ प्लेस कर दूँ, तो मैंको A की value मिल जाएगी, कितनी, 2, तो अब ध्यान से देखेंगे, हमारे पास हमने 5X minus 4 upon, X minus 2, and X plus 1 को break किया थक इसमे, A upon X minus 2, plus B upon X plus 1 है, ठीक है, तो A की value मेरे को मिली 2 upon X minus 2, and B की value मेरे को मिली 3 upon X plus 1, तो B की value मैंने B की place पर एक की value मैंने E की place पर रख दी, ठीक है, तो अब ध्यान से देखेंगे, क्या यह दोनों हमारी original fraction नहीं है, जिनको हमने add किया था, और add करने के बाद में हमें result मिला था, ठीक है, तो यह जो process मैंने किया दोस्तों, ठीक है, result स original fractions को find out करने का, इसी process को हम लोग कहते है, partial fraction, अब partial fraction की जरूरत हमें कई जिगा पड़ेगी, ठीक है, एक application तो यह ही है, कि हम result से अपने original fractions find out करना चाहा है, दूसरी बात यह है, कि जब हम integration करते है, with the class 12 में हम integration कर रहे है, plus 2 के student है, हम higher integration कर रहे है, या फिर higher classes में हम कहीं भी integration कर रहे है, तो जब भी हम integration करेंगे, तो बहुत बार हमें partial fraction के help लेनी पड़ेगी, बिना partial fraction के हम integration नहीं कर पाएंगे, ठीक है, तो यह concept हमें clear होना चाहिए, यह जो हमने अभी किया है, यह सिर्फ basics है, ठीक है, partial fractions के और भी बहुत सारे cases है, उन cases को मैं आपके साथ next videos में discuss क करूँगा, तो आपसे उमीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी, next video मैं, मैं partial fraction के cases को आपके साथ discuss करूँगा, तो आपसे गुजारिश करूँगा कि बने रहे हैं हमारे साथ, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please comment करके हमें जरूर ब